Welcome to my YouTube channel और आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे DCECE LE me admission lene ke liye। तो यहाँ पे लिस्ट दिया गया है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप सभी को लगेंगे इसमें admission lene ke liye। जांच पर्ची लगेंगे, जांच पत्र, अलॉटमेंट लेटर, कॉलेज में जाने के बाद बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा, पार्ट ए पार्ट बी का कॉपी लगेगा, DCECE कॉपी लगेगा, फोटो लगेगा, मेडिकल सर्टिफिकेट। वहाँ पे जाने के बाद आप सभी को एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म पे आप सभी को कहीं भी सरकारी, सरकारी जो हॉस्पिटल होता है वहाँ से मोहर और डॉक्टर का सिग्नेचर होना चाहिए मेडिकल सर्टिफिकेट पे। ओरिजिनल documents, ट्वेल्थ का मार्कशीट, कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट चाहिए, ये सभी डॉक्यूमेंट आप सभी को चाहिए ही चाहिए। और कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, ये सभी चीज़ आप सभी को चाहिए admission लेने वक्त। अब बात करें कि इसमें admission लेने वक्त कितना पैसा लगता है, तो इसमें admission lene ke liye देखिए काउंसलिंग शुल्क एक हज़ार रुपया लगता है, नामांकन एवं अन्य चार्ज आठ सौ पैंसठ रुपये लगता है, टोटल हो गया अठारह सौ पैंसठ रुपया। ये जो है सामान्य जाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग के छात्रों के लिए है। और छात्रा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांगों के लिए इसका शुल्क है एक हज़ार रुपया काउंसलिंग शुल्क और नामांकन एवं अन्य शुल्क है आठ सौ पाँच रुपया। तो टोटल हो गया अठारह सौ पाँच रुपये आप सभी को पेड करना पड़ेगा।